आका संबानी को क्यों माफी मांगनी पड़ी बोच मैं से? आखिर क्यों डांट खानी पड़ी अपने पिता मुके संबानी से आका संबानी को? अगर कभी भी देश के अंदर सबसे अमीर इंसान की बात की जाती है, तो सबकी जबान पर मुके संबानी का नाम आता है आज के समय में मुके संबानी को देशी ही नहीं बलकि दुनिया भर के लोग जानते हैं और ऐसा कहा जाता है कि लोग जितने अमीर होते हैं उनके अंदर उतना ही घमंड आ जाता है लेकिन मुके समबानी इन सभी बातों से उलट है ना तो उनके अंदर किसी प्रकार का कोई भी घमंड है और ना ही वह कभी इस प्रकार की कोई हरकत करते है अब ऐसे में हम आपको एक ऐसा मामला बताने जा रहे हैं वहीं किस प्रकार अपने संसकारों से जुड़े हुए हैं और नहीं वह अपने कभी संसकारों को भूलते हैं वहीं उन्होंने अपने बच्चों को भी सिखाया है लेकिन सायद ही यह किसी को मालूम होगा इंडिया के सबसे अमीर व्यक्ति के बेटे को अकास अमवानी को बोच्मेंस से माफी तक मांगनी पड़ गई थी तो आएए जानते हैं आखिर क्या था मामला आएए जानते हैं दरसल एक वार नीता अमवानी और मुकेस अमवानी सिमी ग्लेवाल के सोब में पहुँचे थे जहां पर उन्होंने इसमें जीवन के बारे में कुछ बात ने सेहर की थी नीता अमवानी ने बताया कि मुकेस अमवानी एक बहुती साधराड़ से व्यक्ति हैं और वह चाहते हैं उनके बच्चे भी एक अच्छे इंसान बने वही नीतामवानी ने बताया कि मुके सम्वानी हमेशा चाहते हैं कि उनके पैसों की कीमत को समझें और उनका कहना है कि पैसों का पेड़ नहीं होता बलकि पैसा कमाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है उन्होंने अपने बेटे आका संबानी के मामले का भी जिक्र किया और बताया कि एक बार उनके बेटे आका संबानी चौकिदार से बहस कर रहे थे और मुके संबानी ने उनको चौकिदार पर चिलाते हुए देख लिया था वह आगे बताती है कि सम्मानी ने फिर उसे चौकिदार के साथ उसके बिवार के लिए गडाटा था और उससे माफी मांगने के लिए भी कहा था जिसके बाद आका सम्मानी ने अपने पिता के कहने पर चौकिदार से माफी मांगी थी तो दोस्तों मुकिसम मानी के संस्कारों के लिए वीडियो पर एक लाइक तो बनता है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब